Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 20 नवंबर और स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूं, तो उस लिंक को भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। करंट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और आप हमारे चैनल को Subscribe जरूर कर लें दोस्तों, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें। चलिए के बी टी सेवन का आंसर देख लेते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन मैंने पूछा था, इनमें से किन दो इंडियंस को रेमन मैग्सेसे 2018 दिया गया है? तो दिया गया सोनम वांगचुक जो कि इंजीनियर है और भरत वाटवानी एक मनोवैज्ञानिक है, ठीक है। और भरत वाटवानी जो है हज़ारों मानसिक रूप से बीमार और गरीब लोगों के इलाज के लिए, और सोनम वांगचुक की एक प्राकृतिक सांस्कृतिक और शिक्षा की दिशा में योगदान के लिए पुरस्कार दिया गया था। ये जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है वहाँ के फिलीपींस के राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की स्मृति याद में दिया जाता है। 1958 में इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है रेमन मैग्सेसे के बारे में, ठीक है। इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है रेमन मैग्सेसे अवार्ड को, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन सेकंड था, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रीन महानदी मिशन स्टार्ट किया है? ग्रीन महानदी मिशन ये किया है ओडिशा गवर्नमेंट ने, ठीक है। ये एक वृक्षारोपण अभियान था और ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है। इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1936 में। और आपको बता दें कि वर्तमान सीएम ओडिशा के नवीन पटनायक, राज्यपाल याद रखिएगा गवर्नर है गणेशी लाल। और ओडिशा में भारत की सबसे बड़ी तटीय झील जो है चिल्का झील, ये ओडिशा में स्थित है, ठीक है। सिमलीपाल एक राज नेशनल पार्क है, ओडिशा में स्थित है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए और अगला क्वेश्चन मैंने पूछा था, वैश्विक विकलांगता शिखर सम्मेलन 2018 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था लंदन में, ठीक है। इसमें पार्टिसिपेट किया था अपने जो भारत के केंद्रीय सामाजिक न्याय सशक्तिकरण मंत्री हैं थावर चंद्र गहलोत ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। केंद्रीय मंत्री सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्री थावर चंद्र गहलोत, ठीक है। चलिए अब बता दें दोस्तों आपको जो कल के हमारे विनर थी वो थी अनीता कुमारी, ठीक है। अनीता कुमारी ने बहुत बेस्ट आंसर लिखा है, लेकिन थोड़ा सा इसमें उन्होंने सीक्वेंस से नहीं लिखा है, लेकिन लिखा काफ़ी डिटेल में अनीता कुमारी। बहुत बहुत बधाई, वेरी गुड अनीता कुमारी जी। आप लोग भी ज़रूर पार्टिसिपेट किया करें। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आज का कौन बनेगा टॉपर का सवाल। पहला क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में एशियन गेम्स में गोल्ड जीतने वाली पहली महिला भारतीय शूटर कौन बन गई हैं? ऑप्शन दे रखे हैं, फटाफट पूरे डिटेल के साथ एशियन गेम्स से रिलेटेड सारे फैक्ट जितने भी आपको बताया हूँ पूरे फटाफट लिखिए। क्वेश्चन सेकंड है, नो स्पिन किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? नो स्पिन, ऑप्शन दे रखे हैं, फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखिए। क्वेश्चन थर्ड है, 281 एंड बियॉन्ड आत्मकथा किस भारतीय खिलाड़ी ने लिखी है? तो इसका आंसर आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है, ठीक है। चलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे। स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज करंट अफेयर्स। पहला क्वेश्चन है, अठारह नवंबर दो अठारह को देश भर में कौन सा दिवस मनाया गया था?
तो मनाया गया था प्राकृतिक चिकित्सा दिवस, ऑप्शन बी, ठीक है, प्राकृतिक चिकित्सा दिवस, ठीक है। आयुष मंत्रालय ने 18 नवंबर दो अठारह को देश भर में अपना पहला प्राकृतिक चिकित्सा दिवस मनाया है, ठीक है, पहला। इसका उद्देश्य है दोस्तों आहार और जीवन शैली में बदलाव करके रोगों की रोकथाम कर दवा के उपयोग को कम करना है, ठीक है। प्राकृतिक चिकित्सा दोस्तों एक ऐसी प्रणाली है जो शरीर को स्वयं को ठीक करने में मदद करने के लिए प्राकृतिक उपचार का उपयोग करती है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अठारह नवंबर दो अठारह को देश भर में कौन सा दिवस मनाया गया? ये अपना पहला प्राकृतिक दिवस आयुष मंत्रालय ने मनाया अठारह नवंबर को, ठीक है। तो ये याद रखना है। क्वेश्चन सेकंड है दोस्तों, द वेलवेट ग्लव्स उपन्यास के लेखक कौन है? इसके हैं Balkrishna Kamath, option C, the velvet gloves, ठीक है। महाराष्ट्र पुलिस महानिदेशक दत्ता पडस पडसलकर, ठीक है, सत्रह नवंबर दो अठारह को द वेलवेट ग्लव्स का उपन्यास किया है, ठीक है। तो ये याद रखना है। उसके अलावा जो उपन्यास पूर्व खुफिया ब्यूरो अधिकारी बालकृष्ण कामत ने लिखा है, ठीक है, उपन्यास पूर्व खुफिया आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो के अधिकारी बालकृष्ण कामत ने लिखा है, ठीक है। द वेलवेट ग्लव्स भारतीय खुफिया एजेंसियों और अमेरिका कानून प्रवर्तन एजेंसी एफबीआई के बीच संघर्ष पर आधार आधारित है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, भारतीय खुफिया एजेंसियां और अमेरिकी कानूनी प्रवर्तन एजेंसी एफबीआई के बीच संघर्ष पर आधारित है। इसका उपन्यास का विमोचन किसने किया है? महाराष्ट्र पुलिस महानिदेशक दत्ता पडसलगीकर ने, ठीक है। तो ये याद रखना है, बालकृष्ण कामत इसके राइटर हैं, उपन्यास के लेखक हैं। कौन सा शहर 22 नवंबर 2018 से अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट की मेजबानी करेगा? त्रिपुरा, ठीक है, ऑप्शन बी त्रिपुरा, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट की मेजबानी। इसका उद्देश्य देश में पूर्वोत्तर राज्यों में पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देना, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स जो है, Nagaland, Mizoram, Manipur, Sikkim, north east state, पूर्वोत्तर राज्य। त्रिपुरा पहली बार अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट की मेजबानी कर रहा है और इस आयोजन को केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा पोषित किया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, 22 नवंबर दो अठारह से अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट की मेजबानी त्रिपुरा करेगा। क्वेश्चन फोर्थ है दोस्तों, विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में इनमें से किसने कांस्य पदक जीता है? लक्ष्य सेन, ठीक है, भारत के लक्ष्य सेन। आपको बता दें कि इन्होंने विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है और ये पुरुषों के एकल सेमीफाइनल में थाईलैंड के कुनलावुत को पराजित हुए थे, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको। और आपको बता दें, साइना नेहवाल दो हज़ार आठ के पुणे संस्करण के दौरान वर्ल्ड जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली एकमात्र भारतीय हैं, ठीक है। साइना नेहवाल जो है पुणे संस्करण के दौरान वर्ल्ड जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाली एकमात्र भारतीय हैं साइना नेहवाल। तो विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में इनमें किन किसने कांस्य पदक जीता है? लक्ष्य सेन ने, ठीक है। क्वेश्चन फिफ्थ दोस्तों, कौन सा भारतीय गोल्फर यूरोपीय दौरे पर Sir Henry Cotton rookie of year दो हज़ार अठारह के रूप में बनने वाला पहला भारतीय बन गया है?
तो ये बन गए हैं शुभांकर शर्मा। ठीक है, भारतीय गोल्फर हैं शुभांकर शर्मा। यूरोपीय दौरे पर Sir Henry Cotton rookie of year 2018 के रूप में उभरने वाले पहले भारतीय बने हैं। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन सिक्स है, 19 से 25 नवंबर 2018 तक पूरे देश में कौन सा सप्ताह मनाया जाएगा? राष्ट्रीय एकता सप्ताह। ठीक है, राष्ट्रीय एकता सप्ताह ये मनाया जाएगा 19 से 25 नवंबर तक पूरे देश में कौमी एकता सप्ताह यानी राष्ट्रीय एकता सप्ताह। इसका उद्देश्य है सांप्रदायिक सद्भाव, राष्ट्रीय एकता और जीवंत समग्र संस्कृति और राष्ट्रवाद में गर्व की भावना को बढ़ाना, बढ़ावा देना और मजबूती प्रदान करना। ठीक है, कौमी एकता सप्ताह के दौरान एक हफ्ते तक कई कार्यक्रम भी आयोजित किए जाएंगे इसमें। तो 19 से 25 नवंबर 2018 तक पूरे देश में कौन सा सप्ताह मनाया जाएगा? राष्ट्रीय एकता सप्ताह। आठवां पुलिस महिलाओं का राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा रांची, झारखंड की कैपिटल रांची में। ठीक है, झारखंड के रांची में आठवां पुलिस महिलाओं का सम्मेलन शुरू हुआ है और दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन झारखंड पुलिस के सहयोग से bureau of police research and development द्वारा किया जा रहा है। ठीक है, और महिला पुलिसकर्मियों के विभिन्न मुद्दों को हल करने के लिए एकमात्र राष्ट्रीय स्तर का मंच है। ठीक है, तो ये रांची, झारखंड की राजधानी रांची में। क्वेश्चन एट था दोस्तों, इनमें से कौन लंदन में एटीपी फाइनल का विजेता था? अलेक्जेंडर जेवरव। ठीक है, अलेक्जेंडर जेवरव टेनिस खिलाड़ी हैं अलेक्जेंडर जेवरव। इन्होंने लंदन में एटीपी फाइनल जीता है और उन्होंने फाइनल में नोवाक जोकोविच, ठीक है, नोवाक जोकोविच को हराया है। अलेक्जेंडर जेवरव एक ही टूर्नामेंट में सेमीफाइनल और फाइनल में एक के बाद एक रॉजर फेडरर और नोवाक जोकोविच को हराने वाले चौथे खिलाड़ी बने हैं। ठीक है, और वह एटीपी खिताब जीतने के सबसे कम उम्र विजेता बन गए हैं। ठीक है, अलेक्जेंडर जेवरव। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कुंडली मानेसर पलवन यानी केएमपी पश्चिमी परिधि एक्सप्रेस के कुंडली मानेसर खंड का उद्घाटन किसने किया है? किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने, नरेंद्र मोदी जी ने। ठीक है, देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी 19 नवंबर को कुंडली मानेसर पलवन यानी केएमपी पश्चिमी परिधि एक्सप्रेस के कुंडली मानेसर खंड का उद्घाटन किया है। आपको बता दें कि एक्सप्रेस वे दिल्ली के सड़क यातायात को विशेष रूप से दिल्ली में प्रवेश करने वाले ट्रकों की संख्या को कम करेगा। इसके अलावा यह परियोजना उत्तरी हरियाणा, दक्षिणी जिलों के बीच उच्च गति वाली लिंक भी प्रदान करेगी। ठीक है, तो ये किस किया है, उद्घाटन किया है मोदी जी ने। पुलिस संचार का आधुनिकीकरण और संबंधित चुनौतियों पर दो दिवसीय सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? शुरू हुआ है नई दिल्ली में। ठीक है, पुलिस संचार का आधुनिकीकरण और संबंधित चुनौतियों पर एक दो दिवसीय सम्मेलन नई दिल्ली में शुरू हुआ है। आपको बता दें देश में पुलिस दूरसंचार के लिए गृह मंत्रालय को एक नोडल सलाहकार निकाय के समन्वय पुलिस वायरलेस निदेशालय सम्मेलन का आयोजन कर रहा है। ठीक है, और सम्मेलन संचार के विभिन्न मुद्दों पर चर्चा के लिए एक मंच प्रदान करेगा। तो आयोजित किया गया नई दिल्ली में, ऑप्शन सी।
अगला क्वेश्चन है, चीन ने अपने बेइडो नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम में कितने और उपग्रह जोड़े हैं? जोड़े हैं टू, बी, ऑप्शन बी दो। ठीक है, बेइडो नेविगेशन सैटेलाइट में दो और उपग्रह जोड़े हैं और उपग्रहों को लॉन्ग मार्च थ्री बी रॉकेट वाहक द्वारा अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया गया था। ठीक है, long march three B rocket वाहक द्वारा सफल प्रक्षेपण के साथ बुनियादी बेइडो नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम नक्षत्र जो परियोजना पूरा हो रहा गया है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, चीन अपने बेइडो नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम में कितने और उपग्रह जोड़े हैं? दो। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। किस शहर में देश का पहला इंडिया इजराइल इनोवेशन सेंटर खोला गया? बेंगलुरु में खोला गया था। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देखते हैं आज का सवाल क्या, आज का क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई ए आर रहमान की बायोग्राफी का नाम क्या है? ऑप्शन दे रखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर लिखिए पूरे डिटेल के साथ। ठीक है, यदि आपने कल की करंट अफेयर्स की वीडियोस नहीं दी, जस्ट यहाँ पे प्ले दोस्तों जरूर देख लें इन स्क्रीन में। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक जरूर किया करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।